देखिए, पिछले हमने दो से तीन महीनों में सुना कि भाई दो तीन बीजेपी रूल स्टेट्स थे जहां पे चीफ मिनिस्टर ने रिजाइन किया, नए चीफ मिनिस्टर अपॉइंट किए गए। कुछ ऐसा ही एक कांग्रेस रूल्ड स्टेट में भी हुआ है। पंजाब जहां पे कांग्रेस की सरकार है, वहां पे जो इनके चीफ मिनिस्टर थे कैप्टन अमरिंदर सिंह साहब, इन्होंने कर दिया है रिजाइन। रिजाइन क्यों किया है, इसके कॉज को समझने की कोशिश करेंगे। ओवरऑल इसके पॉलिटिकल फॉलआउट्स क्या हैं। देखिए, जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉज है जो कि सबको समझ में आ रहा है, फरवरी मार्च 2022 में है पंजाब के इलेक्शंस। अब इलेक्शन के समय पे एक पार्टी का कंसोलिडेटेड रहना बहुत जरूरी होता है, एक पार्टी का स्ट्रांग रहना बहुत जरूरी होता है। आपको पता है ये बीजेपी वर्सेस कांग्रेस की लड़ाई, बीजेपी पंजाब में इलेक्शंस जीतने की कोशिश करेगी। अभी ऐसे समय पे कांग्रेस कमजोर है तो वो बीजेपी को हरा नहीं सकती। और यहाँ पे अमरिंदर सिंह साहब की जो लीडरशिप है, ये बहुत सारे कांग्रेस के जो लोकल कैडर्स है पंजाब के, उनको पसंद नहीं आ रही है। क्यों पसंद नहीं आ रही, इसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अमरिंदर सिंह साहब ने रिजाइन कर दिया है और ये बोल रहे हैं कि मैं बहुत ह्यूमिलिएट हुआ हूं। तो रिजाइन तो उन्होंने कर दिया, बट पॉलिटिक्स पूरी चालू है, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने ये भी बोला है कि मैं किसी भी हाथ में navjotsinghsidhu को नहीं बनने दूंगा चीफ मिनिस्टर, क्योंकि navjotsinghsidhu एंटी इंडियन है, ये प्रो पाकिस्तानी है। navjotsinghsidhu की पाकिस्तानी लीडर्स की सबका लीडरशिप के साथ दोस्ती है। navjotsinghsidhu भी कांग्रेस के चेहरे हैं। अभी रिसेंटली जो कांग्रेस की स्टेट यूनिट है उसका प्रेसिडेंट बनाया गया navjotsinghsidhu को। ऐसा क्यों बोल रहे हैं अमरिंदर सिंह? ऐसा इसलिए बोल रहे हैं, 2018 में जब इमरान खान पाकिस्तान के पीएम बना था तो उस समय पे navjotsinghsidhu उसकी स्वेरिंग इन सेरेमनी में चला गया था पाकिस्तान। तो इसको लेके यहाँ पे काफी पॉलिटिक्स शुरू हो गई। अब ऐसे तो उन्होंने रिजाइन नहीं किया होगा, इनको पार्टी हाई कमांड ने, मतलब सोनिया गांधी ने, राहुल गांधी ने बोला होगा कि भाई तुम रिजाइन करो, ओवरऑल यहाँ पे चीजें प्रॉब्लमेटिक हो रही हैं, तभी कैप्टन अमरिंदर सिंह साहब ने रिजाइन किया है। इन्होंने बोला कि मैंने सोनिया गांधी जी से बात भी की, मैंने बोला मैं ह्यूमिलिएटेड हूं, ये सब चीजें तो देखिए चलती रहती हैं। ओवरऑल एमएलए की एक बड़ी मीटिंग हो रही थी और यहाँ पे खुले में एमएलए आके अमरिंदर सिंह के खिलाफ मोर्चा खोल देते तो इससे अमरिंदर सिंह जी और ह्यूमिलिएट होते, तो इससे अच्छा उन्होंने यहाँ पे रिजाइन कर दिया है। ऐसा सुनने में आ रहा है कि सुनील जाखड़ यहाँ पे सीएम बन सकते हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली में इनको यहाँ पे इतना अपोज किया क्यों जा रहा है। ऐसा बोला जा रहा था कि अमरिंदर सिंह समय पे, अमरिंदर सिंह के समय पे ब्यूरोक्रेसी बहुत स्ट्रांग हो गई थी। ब्यूरोक्रेसी स्ट्रांग हो गई मतलब आपके लिए एक अच्छी न्यूज है। एक आईएएस ऑफिसर है आपके सुरेश कुमार साहब, 1983 के बैच के ये आईएएस ऑफिसर हैं। इनको देखिए, जब अमरिंदर सिंह साहब 2017 में यहाँ पे चीफ मिनिस्टर बने तो उसके बाद सुरेश कुमार को यहाँ पे अपॉइंट किया गया। इनको अपॉइंट किया गया चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी की पोस्ट पे। अब ये जो चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी होता है ना, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के कैबिनेट सेक्रेटरी के बराबर होता है और ऐसी कोई पोस्ट होती नहीं। चीफ सेक्रेटरी होता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी होता है, चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी बना दिया यहाँ पे, मतलब बिल्कुल ही इसको जबरदस्त वाली ताकत दे दी स्टेट के अंदर। और इनकी चलती भी काफी थी। हाईकोर्ट ने बोला भाई ऐसी कोई पोस्ट नहीं होती है, लेकिन ओवरऑल चीफ मिनिस्टर साहब मानने को तैयार नहीं, ये चाहते थे कि सुरेश कुमार इनके अंदर काम करें। अब सुरेश कुमार यहाँ पे बहुत ताकतवर हो रहे थे और ब्यूरोक्रेट्स की खासियत होती है भाई, अभी कोई बहुत दिग्गज ब्यूरोक्रेट होगा तो उसकी चलती है, लेकिन जब ब्यूरोक्रेट्स की चलने लगती है ना, तब पॉलिटिशियंस की चलनी बंद हो जाती है। और एक पॉलिटिशियन हमेशा चाहेगा कि ब्यूरोक्रेट्स उसके जूते के नीचे रहे, ये बात बिल्कुल फैक्ट है। आईएएस ऑफिसर्स बहुत टैलेंटेड होते हैं, ये बात पॉलिटिशियंस जानते हैं, और ये पॉलिटिशियंस हमेशा आईएएस ऑफिसर्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। आप देखिए मोदी जी को भी कहां पसंद है बाबू ज्यादा। एक पॉलिटिशियन की अथॉरिटी को केवल एक आईएएस आईपीएस ऑफिसर ही कुछ हद तक रोक सकता है, इसलिए ज्यादातर केसेस में जो पॉलिटिशियंस हैं वो आईएएस आईपीएस की ताकत को रोकते हैं। ओवरऑल उनके फ्रीक्वेंट ट्रांसफर्स करते रहते हैं, उनको कोई एक सेंसिटिव पोस्ट बहुत लंबे समय तक नहीं देते हैं। और यहां पे अमरिंदर सिंह साहब के ऊपर क्या इल्जाम लगाया जा रहा है कि ये भाई ब्यूरोक्रेसी को और ताकतवर कर रहे हैं। फिर एक रीजन और है, नंबर्स गेम। 117 जो मेंबर्स हैं आपकी पंजाब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की, उसमें 80 कांग्रेस के मेंबर्स हैं। अभी इसमें पॉलिटिक्स चालू हो गई। कांग्रेस के कुछ दिग्गज नेता हैं आपके पंजाब में, जैसे कि एक है आपके राजेंद्र सिंह बाजवा, एक है आपके सुखबिंदर सरखारिया, एक है सुखजिंदर रंधावा। इन सब लोगों ने मिलकर क्या बोला, और इसमें navjotsinghsidhu भी साथ दे रहे हैं। इन्होंने ओवरऑल एमएलए इकट्ठे करने शुरू कर दिए कैप्टन अमरिंदर सिंह के अगेंस्ट। और एक समय ऐसा आया कि ओवरऑल पंजाब के जो मेजॉरिटी लेजिस्लेटर्स हैं वो अमरिंदर सिंह को सपोर्ट ही नहीं कर रहे हैं। सोनिया गांधी के सामने जाके खड़े हो गए अपोजिशन के लोग कि हम नहीं चाहते अमरिंदर सिंह हमारा चीफ मिनिस्टर है। अभी कांग्रेस के नीचे के लेवल के फंक्शनरीज और सारे एमएलए ही नहीं चाह रहे हैं कि ये बंदा हमारा चीफ मिनिस्टर है, तो फिर वो चीफ मिनिस्टर कैसे रह सकता है? तो फिर it is as good as none. चूंकि बात ये होती है एक चीफ मिनिस्टर के हाथ में होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन, और जब कोई लोग चाहते ही नहीं है कि वो उनका लीडर है तो पॉसिबल नहीं है। तो सोनिया गांधी जी को तो बोलना ही था इनको कि भैया पोस्ट छोड़ो अपनी। इससे पहले के जो सीएम थे प्रकाश सिंह बादल, ऐसा बोला जा रहा है कि उनका दबदबा अभी भी बना हुआ है। ओवरऑल कैप्टन amarindersingh, amarindersingh तो हैं, मतलब चीफ मिनिस्टर तो हैं, बट ओवरऑल चीफ मिनिस्टर वाली हैसियत नहीं है उनकी। फिर इनके ऊपर इल्जाम लगाया जाता है कि ये लोगों के प्रति एक्सेसिबल नहीं है, इन्होंने शहर से बाहर अपना एक फार्म हाउस बना रखा है, वहां पे जाते हैं, जल्दी लोगों से मिलते नहीं है, आसपास ही घिरे होते हैं बॉडीगार्ड से। अगर कोई इंसान नॉर्मल कर केसेस में चीफ मिनिस्टर से मिलना चाहे, सब लोग अपनी सभा वगैरह ऑर्गेनाइज करवाते हैं जहां पे नाम के लिए लोग कम से कम मिल तो सके, अप्रोच तो कर सकें चीफ मिनिस्टर को। ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं करते हैं अमरिंदर सिंह साहब। फिर अमरिंदर सिंह साहब के बारे में ये बोला जाता है कि इन्होंने ये प्रॉमिस किया था कि जब ये पावर में आएंगे तो ये ड्रग मेनेस को रोकेंगे। पंजाब में ड्रग की कितनी बड़ी प्रॉब्लम है आपको पता ही है। शाहिद कपूर की वो मूवी आई थी, उसमें आपने देखा ही है भाई ड्रग से बहुत परेशान है, पाकिस्तान बॉर्डर से ड्रग्स आते हैं और पंजाब के यूथ बहुत खाते हैं। तो ड्रग प्रॉब्लम्स को रोकने के लिए कुछ नहीं किया और Sacrilege case में कोई भी खास इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है।
अब ओवरऑल ये Sacrilege case क्या है? Sacrilege case एक बहुत बर्निंग पॉलिटिकल मुद्दा है पंजाब के अंदर। Sacrilege case के अंदर तीन केसेस आते हैं। पहले केस में क्या हुआ कि जो गुरु ग्रंथ साहिब है, जो कि होली बुक है आपकी सिखों की, ये चोरी हो गई। फरीदकोट डिस्ट्रिक्ट से बुर्ज जवाहर सिंह वाला विलेज में जो गुरुद्वारा है, वहां से गुरु ग्रंथ साहिब चोरी हो गई 1 जून 2015 को। अब ये चोरी होना बहुत बड़ी बात थी, अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। चोरी होने के बाद एक दूसरा इंसिडेंट हुआ, कुछ सिख्स को टारगेट करते हुए और कुछ सिख गुरुओं को टारगेट करते हुए पोस्टर्स लगा दिए गए। कहां पे लगाए गए? तो बुर्ज जवाहर सिंह वाला विलेज में लगाए गए 25 सितंबर 2015 को। उस समय पे डेरा सच्चा सौदा का जो चीफ था, मैसेंजर ऑफ गॉड करके एक मूवी आई थी, तो उसको देख के बोला कि सिखों को भाई तमीज में रहो, मतलब सिख कम्युनिटी को एक प्रकार की धमकी दी गई उस समय पे। और तीसरा केस में क्या हुआ, 12 अक्टूबर को जो गुरु ग्रंथ साहिब चोरी हुई थी उसके कुछ अंश, कुछ पेजेस फटे हुए मिले, टॉन अवस्था में मिले बरगारी विलेज गुरुद्वारा में। तो इस सबको देख के जो सिख हैं पंजाब में, उनका गुस्सा भड़क पड़ा और यहां पे इस बात पे सुनवाई होने लगी कि भाई ये Sacrilege case क्या है। अमरिंदर सिंह साहब ने प्रॉमिस किया था कि मैं Sacrilege case को सॉल्व करूंगा। अब भाई इलेक्शन आने वाले हैं, आपने केस सॉल्व किया नहीं है, तो ओवरऑल पॉलिटिकल फॉल आउट तो इसका होगा। ये अलग बात है कि अब जो नई सरकार आएगी या फिर नए जो चीफ मिनिस्टर आएंगे वो कितना इसको सॉल्व कर पाएंगे, ये भी अपने आप में देखने की बात है। तो कुल मिला के मेरे हिसाब से Sacrilege case और ड्रग मेनेस से ज्यादा जो यहाँ पे ओवरऑल रिजिग्नेशन करना पड़ा है अमरिंदर सिंह साहब को, ये इसलिए करना पड़ा है क्योंकि अपोजिशन इनके अगेंस्ट बहुत ज्यादा डोमिनेंट हो गया था। अब चूंकि पांच ही महीने बचे हैं इलेक्शंस में, तो डेफिनेटली जो भी चीफ मिनिस्टर यहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा, जो सोच समझ के अपॉइंट किया जाएगा, और जो चीफ मिनिस्टर अभी अपॉइंट होगा वही अगला पंजाब के चीफ मिनिस्टर का नॉमिनी होगा। ये देख समझ के अपॉइंट करना होगा। मोस्ट प्रॉब्ली navjotsinghsidhu को तो नहीं अपॉइंट किया जाएगा क्योंकि उनके कैरेक्टर के ऊपर बहुत से सवाल पहले भी उठाए जा चुके हैं। Let's see कि who will be appointed. तो ये छोटी सी क्राइसिस की मैंने कहानी सी आपको सुना दी है लगभग 8 मिनट में। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। आप अपने व्यू पॉइंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इंस्टाग्राम पे चाहे तो फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। That is specifically very helpful. Have a great day friends, good bye, take care.